नमस्ते बच्चों, कक्षा दस विषय गणित और प्रश्नावली अपनी चल रही है तीसरी, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म। तो इसमें अपने तीन पॉइंट चार तक के क्वेश्चन हल कर चुके हैं, तीन पॉइंट पांच में उसके आगे के क्वेश्चन देखने हैं। तो देखो तीन पॉइंट पांच का पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है कि निम्न समीकरणों के युग्मों में से किसका एक अद्वितीय हल है, किसका कोई हल नहीं, किसके अपरिमित रूप से अनेक हल हैं, इन सभी में आपने पता करना है। और फिर यदि अद्वितीय हल है तो उसे वज्र गुणन विधि से आपको ज्ञात करना है। तो सबसे पहले चेक करना है कि किसका कोई हल नहीं, किसका अद्वितीय हल है। तो देखो <clears throat> अपने सबसे पहले इसकी तुलना करते हैं, उसी से A one X plus B one Y plus C one equal to zero. इसकी दूसरी समीकरण के लिए A two X B two Y plus C two equal to zero, सभी की तुलना करेंगे। ए वन अपॉन में ए टू निकालते हैं तो एक अपॉन में तीन। इसी तरह बी वन अपॉन में बी टू निकालते हैं तो माइनस तीन अपॉन माइनस नौ, माइनस तीन अपॉन माइनस नौ क्या हो गया एक अपॉन तीन। सी वन अपॉन में सी टू निकालेंगे तो माइनस तीन बटा में माइनस दो, माइनस माइनस कट गया, तीन बटा में दो। तो अपनी स्थिति क्या बनी कि ए वन अपॉन में ए टू इक्वल है B one upon B two के, लेकिन इक्वल नहीं है सी वन अपॉन में सी टू। तो इस प्रकार की जब समीकरण आती है तो इसका क्या होता है, कोई हल नहीं। ये क्या होता है, कोई हल नहीं है। जब ये दोनों तो इक्वल हो लेकिन तीसरी स्थिति इक्वल ना हो तब क्या होता है कि भी कोई हल नहीं है। अब देखो दूसरी समीकरण क्या दे रखी है अपने को, दो x plus y equal to पांच, तीन एक्स प्लस दो वाई इक्वल टू आठ। तो अपने इसके लिए देखो A one upon A two दो अपॉन तीन, दो अपॉन तीन, B one upon B two एक अपॉन दो, C one upon C two क्या हो गया पांच अपॉन आठ। अब देखो ये दोनों ही इक्वल नहीं है। जब पहले दोनों ही इक्वल ना हो कि A one A two not equal to B one upon B two, तब क्या होता है अद्वितीय हल, कि इसका अद्वितीय हल है, स्पेशल कोई एक इसका हल है, तब ये होता है। जब पहले दो तो इक्वल हो लेकिन तीसरा इक्वल ना हो तो कोई हल नहीं। जब पहले दोनों ही नॉट इक्वल हो तो ये क्या होता है कि ये अद्वितीय हल है। तो अद्वितीय हल को इसने क्या कहा है कि वज्र गुणन विधि से ज्ञात करना है। वो विधि कौन सी होती है, तो देखो x के गुणांक क्या है एक तीन, y के गुणांक क्या है, विद चिन्ह आपको लिखना है, सॉरी दूसरे क्वेश्चन की बात हो रही है इसकी। X के गुणांक क्या है दो तीन, y के गुणांक क्या है एक दो। तो देखो अपने क्या करो आप, जो अचर है अब y के गुणांक है एक दो, ठीक है, एक दो, अपने पास अचर है पांच आठ और x के गुणांक क्या है दो तीन। तो अपने x की जब वैल्यू ज्ञात करनी है तो x वाले गुणांकों को छोड़ दो, यहाँ पे समीकरण लिखो इस प्रकार दो x plus y equal to पांच, तीन एक्स प्लस दो वाई इक्वल टू आठ। इसको चाहिए साइड ले आओ, माइनस पांच इक्वल टू जीरो, माइनस आठ इक्वल टू जीरो। जब x की वैल्यू ज्ञात करनी है तो x वालों को तो छोड़ दो, बाकी दोनों को लिख लो। एक दो है माइनस पांच माइनस आठ, इसके नीचे क्या आएगा एक दो माइनस पांच माइनस आठ। Y की वैल्यू ज्ञात करनी है तब क्या करो, y के जस्ट आगे जाना है, पीछे नहीं आना। तो y के आगे क्या है माइनस पांच माइनस आठ, y वालों को नहीं लिखना, बटा में निशान भी नहीं लगाना, माइनस पांच माइनस आठ फिर लिखने हैं x वाले दो तीन, ठीक है। जब अचर पद की वैल्यू ज्ञात करनी है तो अचर वालों को छोड़ के ये लिखने हैं पहले x के फिर y के, कि एक ही सीक्वेंस में चलना है कि x वाले को छोड़ के y वाले दोनों, y वाले को आगे वाला पहले लिखना है फिर x वाला। अचर के बाद क्या आएगा, स्टार्टिंग x से होगी, पहले x वाला फिर y वाले, इस प्रकार लिख लिए। अब क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई हमेशा क्या होगा, इसका इससे फिर इसका इससे, ठीक है, इसका इससे होगा, इसका इससे होगा, इसका इससे तिरछा गुना होगा, ठीक है, क्या होगा तिरछा गुना। तो x इक्वल टू माइनस आठ है ये वाला, तो माइनस आठ ही ये दोनों माइनस के होंगे, तो माइनस आठ को माइनस इससे किया, माइनस आठ को एक से किया माइनस आठ, बीच में हमेशा माइनस का निशान, इन दोनों का क्या होगा पांच दूनी दस, ठीक है। फिर अपने निकालना है y का, y का क्या होगा पांच दिए पंद्रह, माइनस के माइनस होगा और आठ दूनी सोलह भी किसके होंगे माइनस के, इक्वल टू एक, दो दूनी चार, माइनस तीन एकम तीन। अब देखो x इक्वल टू माइनस आठ और प्लस के दस हो जाएंगे तो दो बचेगा, x अपॉन दो, ये प्लस के सोलह हो जाएंगे, पंद्रह के एक बचेगा, एक अपॉन एक। तो y की वैल्यू क्या आई, एक आई, और x की वैल्यू क्या आई, दो आई। x की वैल्यू अपने पास क्या आई, दो आई, और y की वैल्यू क्या आई, एक आई। एक आधा क्वेश्चन और हल करेंगे तो आपको समझ में आसानी से आ जाएगा। इसके बाद देखो अपने देखते हैं इसका तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन क्या है, ये है अपने पास तीसरा क्वेश्चन कि तीन एक्स माइनस पांच वाई इक्वल टू बीस और फिर है छह एक्स माइनस दस वाई इक्वल टू चालीस। तो A one upon A two निकालते हैं, तीन अपॉन छः, तीन अपॉन छः यानी कि एक अपॉन दो। B one upon B two निकालते हैं, माइनस पांच बटा में माइनस दस, माइनस से माइनस कट गया, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस। सी वन अपॉन में सी टू निकालते हैं तो बीस अपॉन में चालीस, एक अपॉन में दो। अब देखो ए वन अपॉन में A two, B one upon में B two, C one upon में सी टू सारे ही इक्वल हैं। कि जब ये क्या होता है, ये वाली कंडीशन आ जाए कि इसके सारे अनुपात हैं वो इक्वल आ जाए, तब क्या होते हैं, इसके अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। अपरिमित रूप से क्या होते हैं इसके? अनेक हल होते हैं, अनेक हल होते हैं अपरिमित रूप से। ये था आपका तीसरा क्वेश्चन। इसके बाद देखते हैं अपने चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन क्या दे रखा है अपने को? ये दे रखा है x माइनस तीन वाई माइनस सात इक्वल टू ज़ीरो और तीन एक्स माइनस तीन वाई माइनस पंद्रह इक्वल टू ज़ीरो। ये दे रखा है चौथा। तो ए वन अपॉन में ए टू क्या है? एक अपॉन में तीन। बी वन अपॉन में बी टू क्या आया? माइनस तीन अपॉन में माइनस तीन। माइनस तीन से माइनस तीन कट गया एक। क्या कंडीशन बनी? वही बन गई कि ए वन अपॉन में A two not equal to है बी वन अपॉन में B two. A one upon में ए टू क्या है? नॉट इक्वल टू है बी वन अपॉन में बी टू। तो जब नॉट इक्वल टू है तो फिर कौन सी कंडीशन लगेगी? अभी भी अपने क्वेश्चन किया। अद्वितीय हल वाली। और अद्वितीय हल वाली में फिर मान ज्ञात करने हैं और कौन सी कंडीशन से मान ज्ञात करने हैं? वज्र गुणन विधि से। एक बार दोबारा से समझो कि वज्र गुणन विधि है क्या। X यहाँ पे y और यहाँ पे अचर। X वाले के लिए आप x को छोड़ के बाकी सारे चारों लिखोगे। माइनस तीन माइनस तीन, माइनस सात, माइनस पंद्रह। Y वाले के लिए y से जस्ट आगे वाला लिखोगे पहले, फिर लिखोगे एक और पाँच। एक और पाँच है क्या? तीन है। तीन एक्स है ना तो एक और तीन। इसके लिए लिखोगे एक और तीन और माइनस तीन और माइनस तीन। ठीक है, अब देखो x के नीचे क्या आएगा? प्लस हो जाएगा पंद्रह तीन पैंतालीस। माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, सूत्र वाला माइनस आ जाएगा इक्कीस। वाई अपॉन में सात ये इक्कीस और प्लस के पंद्रह आ जाएगा। माइनस तीन और प्लस के क्या आ जाएगा? नौ आ जाएगा। प्लस के क्या आ जाएँगे? नौ आ जाएँगे। ठीक है, अब देखो पैंतालीस में से आपने इक्कीस गए तो चार चौबीस बच गए। वाई इक्कीस में से ये गए तो माइनस के छह बचेंगे और ये बचेंगे प्लस के छह। तो अपने पास x की वैल्यू तो क्या आ गई? चौबीस। देखो लेकिन कॉमन आ रहा है, पहले कॉमन ले लो, छह कॉमन आ रहा है, छह कॉमन निकल जाएगा। तो x अपॉन में चार, y अपॉन माइनस वन और एक अपॉन वन। तो x की वैल्यू चार आ गई, y की वैल्यू माइनस एक आ गई। इस प्रकार ये आपका पहला जो क्वेश्चन है वो पूरा हुआ। आगे के जो क्वेश्चन है फिर अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।